हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो कैंडल वैक्स रीडिंग होगी और आज मैंने थोड़ा डिफरेंट टॉपिक लिया है इसमें। आज हम ये चेक करने वाले हैं कि वो आपसे क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं, ठीक है। आपके पार्टनर कोई भी हो सकते हैं, मेल फीमेल, लेकिन आज मैं बताने वाली हूँ कि आप आप जो रिलेशनशिप में हैं उन उसमें आपके जो पार्टनर हैं आपसे क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं, ठीक है। वो आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस लेके बैठे हैं ये हम चेक करने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा जो भी मुझे पता लगेगा मैं बताऊंगी, ठीक है। सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, सिचुएशन के बारे में बताना चाह थोड़ा बहुत जितना भी मुझे पता चलेगा मैं बताऊँगी, लेकिन हम बस ये चेक करने वाले हैं आज की रीडिंग में कि आपके पार्टनर आपसे क्या उम्मीद लगाते हैं, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए। एक जनरल रीडिंग आप सभी के लिए, ठीक है। जितना मिले आप उससे उतना ही रखिएगा और जो नहीं मिलता उसको दूसरों के लिए छोड़िएगा, ठीक है। सिचुएशन कोई भी हो सकती है, आपके पार्टनर कोई भी हो सकते हैं, ऑल राइट। और रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी है, मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे जाके मुझे मैसेज कीजिएगा। पर्सनल रीडिंग के लिए सिर्फ वो एक ही नंबर है, ठीक है, और कोई नंबर कहीं पे नहीं मिलेगा। मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर है वहाँ जाके मुझे मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी। और बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस लेती हूँ मैं, बिल्कुल सोचने विचारने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और फुल रीडिंग, डिटेल रीडिंग मिलेगी, आपका नियरेस्ट फ्यूचर भी उसमें होगा, ठीक है। आपके क्वेश्चंस में लेती हूँ, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपको ये डिटेल फुल रीडिंग मिलेगी। और इंडिया से बाहर भी है तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग बिना किसी देरी के। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम पे भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे मैं रिसेंट ही आई हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मन शांत करिए सबसे पहले, गहरी सांस लीजिए। हम्म, वंस अगेन, ऑल राइट। सबसे पहले अपने इष्ट देव यानी कि जिनकी भी आप पूजा आराधना करते हैं, कोई गुरुदेव हैं तो उनको ध्यान कीजिए और फिर अपने पार्टनर का नाम लीजिए या फिर उनकी शक्ल को ध्यान रखिए, ठीक है, ताकि आपसे रीडिंग मैच करे। ऑल राइट, स्टार्ट करते हैं गाइस। आज की रीडिंग का टॉपिक है वो आपसे क्या उम्मीद लगाते हैं इस रिश्ते में, ठीक है। आपको क्या करना चाहिए उनकी तरफ से, वो क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम एनर्जीज़ को कैच करेंगे, उनकी क्या एनर्जी है आपके लिए, ठीक है। फिर थोड़ी सिचुएशन देखेंगे, उसके बाद मैं बताऊंगी कि अभी उनकी क्या उम्मीदें हैं, क्या सोचते हैं, क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं और उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, ठीक है। तो आज के लिए आप लोगों के लिए येलो कलर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देख पा रही हूँ। येलो फ्लावर्स से आप कुछ कर रहे हैं या फिर येलो चीज़ या येलो कलर वाली कोई ना कोई वस्तु आपके आसपास है, मुझे यहाँ पे दिखता है। किसी किसी का मोबाइल कवर भी हो सकता है, लेकिन सबके लिए डिफ़र करेगा। इसके अलावा आपके लिए नंबर फिफ्टी, ठीक है, किसी की एज भी हो सकती है, नंबर फाइव या fifty, number eight, number six, number three और फोर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आपकी रीडिंग में। ऑल राइट, स्टार साइन की बात कर लेते हैं। सबसे पहले लिब्रा मुझे कोई दिखाई दिया, ठीक है, टॉरस, लिब्रा, ठीक है, Aquarius, Leo, Sagittarius, Capricorn, yes, ये स्टार साइन है। ऑलराइट, तो देखिए इनकी एनर्जी क्या है, वो आपके लिए क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं, तो इनकी एनर्जी चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं ये दिख, दिखाई दे रहा है मुझे कि ये जो इंसान है इनडिसीजन में, यानी कि आपके लिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन इनके दिमाग में बना हुआ है। इवन जो भी सिचुएशन है उसमें आप ये देखिएगा कि रीडिंग कहाँ मैच हो रही है आपसे, ठीक है। अगर नहीं भी मैच होती है तो बिल्कुल कोई नेगेटिव कमेंट करने से अच्छा है कि आप कोई और रीडिंग देखिएगा, ठीक है। बहुत परेशान मत होइए, बिल्कुल इन रीडिंग्स को जो है लाइटली देखिएगा कि यस मेरे से मिलती है तो ठीक है, नहीं तो मैं और कोई रीडिंग देखूँ, इस तरह से, ठीक है। बिल्कुल नेगेटिव मत सोचिएगा। तो एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है कि इस इंसान के दिमाग में आपके लिए कन्फ्यूजन है, ठीक है। ये नई शुरुआत करना चाहते हैं और कुछ सच बताना चाहते हैं। मुझे बहुत सी बातें आपकी इनको पहले वाली याद आ रही हैं, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं एक जस्टिस करना चाहते हैं, आपके साथ चीज़ें लीगली फिक्स करना चाहते हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आपके इनके बीच कोई लीगल कोई कोर्ट कचहरी चल रही है, ठीक है, लेकिन डिवोर्स की बात चल रही है, ऐसा भी बहुत से लोगों के लिए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आपकी बात ये फिट नहीं होती तो बिना बात की मत सोचिएगा, ठीक है। यहाँ पे मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोग अपनी मैरिज को तोड़ के नई शुरुआत करना चाहते हैं और कुछ लोग यहाँ पे कोई ना कोई लीगल इश्यूज से गुजर रहे हैं, ठीक है। ये इनका पर्सनल मैटर भी हो सकता है, अगर आपसे रिलेटेड नहीं है तो इनके जीवन में कुछ ना कुछ कोर्ट कचहरी चल रही है, ठीक है। कोई और मामले में इनकी कोर्ट कचहरी चल रही है, आपसे रिलेटेड नहीं, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। इनके पास जो ऐसा लगता है, इनको फील होता है कि अगर आपके साथ चला जाएगा तो बिल्कुल राइट पाथ होगा, यानी कि आपके साथ चलना इनको बहुत बहुत बेहतर बेहतर दिशा में ले जाता है, इनको ये फील होता है। ये कहीं ना कहीं एक, जैसे कहते हैं ना कि एक किसी दरवाजे को खोलना चाहते हैं जहाँ पे खुशियाँ हों, ठीक है। इनको पर्सनल लाइफ बहुत ज़्यादा सफोकेटेड लग रही है और डेफिनेटली इनका दम सा घुटता है पर्सनल लाइफ को लेके। जब सोचते हैं कि मेरे जीवन में क्या है, खुशी है, कोई परिवार वाले जैसी चीज़ है, तो इनको बिल्कुल नेगेटिविटी आती है, इनको सफोकेशन होता है कि इस बातों को सोचना बेकार है, मेरी ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं हो सकता। इस तरह से मैं आपके पार्टनर की एनर्जी देख पा रही हूँ, लेकिन ये आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं। इनडिसीजन इसलिए है क्योंकि इनके पास दो राहें हैं, दो ऑप्शन इनके पास है। ये क्रॉस रोड पे खड़े हैं, किसको चूज़ किया जाए पता नहीं चल रहा, लेकिन यहाँ पे डिवोर्स वाली भी सिचुएशन दिख रही है और कुछ लोगों के लिए मैरिज के बाद दूसरी शादी भी दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे जितना आपसे मैच करे उतना ही लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे देखिए कोई ना कोई नई शुरुआत आपसे दिखाई दे रही है, क्योंकि इनको फील होने लगा है कि कुछ ना कुछ मेरी ज़िंदगी या पर्सनल लाइफ में चेंज चाहिए मुझे, ठीक है। यहाँ पे आप में लॉन्ग डिस्टेंस है नहीं, बहुत कम लोग के लिए लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, लेकिन ये जो है आपके साथ दुनिया घूमना चाहते हैं, आपके साथ जीवन को जीना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि खुशी क्या चीज़ होती है, पर्सनल लाइफ कैसी होनी चाहिए, अपना जो परफेक्ट पार्टनर होता है वो कैसा होना चाहिए, उसके साथ ज़िंदगी कैसी अलग होती है, ठीक है। ये चीज़ें आपके पार्टनर के पास कमी है इन चीज़ों की। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि वो आपकी तरफ भी जानते हैं कि आप कहीं ना कहीं अपने दिल को बहुत ही संभाल के रखे हुए इनके लिए, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं ये प्लानिंग कर रहे हैं कि आपका इनका दिल दिल से मिले, ठीक है। <laughs> दिल जो न कह सका। और एक और सॉन्ग आया है मुझे दिल के नाम से, ठीक है? वो मैं आपको लास्ट में बताऊँगी। All right wait a second देखिए गाइज़ मैंने पॉज इसलिए किया, मुझे छींक आ रही थी। <laughs> लिटरली तो मुझे यहाँ पे दिखता है कि इस, इनकी मेन एनर्जी इनडिसीजन में है और कोई ना कोई डिसीज़न लेने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपसे नई शुरुआत के लिए भी प्लान कर रहे हैं, ठीक है? इन, इनको जैसे कोई कुछ बदलाव आ रहा है, इनकी सोच में, इनके इनके प्रॉस्पेक्टिव से अगर जीवन देखा जाए तो ये आपके साथ जीवन जी के देखना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। आ, मैं बताने वाली हूँ अब आपको कि यस ये इंसान आपसे क्या उम्मीदें लगाए बैठे हैं, ठीक है? क्या क्या चाहते हैं आपसे, क्या उम्मीद है इनको, ठीक है? सबसे पहले ये चाहते हैं, देखिए मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, अगर फीमेल है तो डेफिनेटली आपसे चाहते हैं कि किसी को डिवोर्स करके आप इनसे हाँ कंटिन्यू करें, या फिर कोई अगर ऐसी बात नहीं है तो किसी को छोड़ के आप इनके साथ आएँ, ठीक है? ये जस्टिस चाहते हैं, आपसे चीज़ें लीगली फिक्स करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने कहा कोर्ट कचहरी, तो यहाँ पे कोई कागजी कार्रवाई भी दिख रही है, ठीक है? कागज़ में कोई साइन होते हैं, जैसे कोई स्टैम्प पेपर, उस तरह की मुझे यहाँ पे वाइब्स आ रही है। तो ये आप चाहते हैं कि आप इनको कोई कमिटमेंट या कोई ऐसी चीज़ दें जिसके पास इनको प्रूव हो, ठीक है? ये आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन एक अच्छे लेवल पर, ठीक है, एक सच्चाई के साथ, कोई ये मतलब जैसे कहते हैं कि कोई झूठा वादा या झूठा वो नहीं चाहते आपसे, ठीक है। इसीलिए कोई कागज़ पेपर मुझे यहाँ पे दिखाई दी। मुझे यहाँ पे लगता है कि आपके साथ विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं, आपको जीतना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि आप इनके आप इनके रिलेशनशिप में बहुत हार्ड वर्क करें। आप चाहते हैं, ये ये आपसे उम्मीद लगाए हुए हैं कि आपके करियर साइड से भी इनको काफ़ी कुछ मिले, यानी कि ये चाहते हैं कि आप इनको फाइनेंशियली बहुत अच्छे रखें या फिर इनका सपोर्ट करें, ऐसा भी मुझे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है। ये मुझे ऐसा चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में आएँ तो चाहे रुक के आएँ, लेकिन आपका फाइनेंस करियर बहुत अच्छा होना चाहिए। ये ये भी मतलब एक्सपेक्ट करते हैं कि आप जब भी आएंगे इनसे ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। मुझे यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस अगेन दिखाई दिया, ठीक है। ये चाहते हैं कि आप किसी करियर साइड से कोई चीज़ है जिसके जिसके चलते आप इनको छोड़ के कहीं दूर गए हों, तो वो जब चीज़ हो, चाहे थोड़ा लेट हो, लेकिन वो बिल्कुल सॉलिड होनी चाहिए इनके लिए, ठीक है। ये जिससे भी रीडिंग मिलती है मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे मैसेजेस मुझे आ रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप इनकी विश फुलफिलमेंट करें, ये चाहते हैं कि आप इनकी विश है तो उस विश को पूरा करने के लिए आप कभी भी ना कहें, ठीक है। यानी कि आप इनके लिए बहुत कुछ करें, ये चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने जीवन में आप ही के लिए वेट किया है, ऐसा मैं ये देख पा रही हूँ। कोई आपसे डिमांडिंग इसलिए है क्योंकि ये जो है आपके लिए बहुत ऐसी एनर्जी आ रही है कि कोई आपके लिए बहुत बहुत दुआएं कर रहा है, बहुत बहुत जैसे आपको चाहने लगा है। और डेफिनेटली ये जो इंसान है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ये जो ये क्या चाहते हैं आपसे, तो मुझे ऐसा ही लग रहा है कि ये ये चाहते हैं कि चाहे आप मेरा उम्र भर वेट करो, लेकिन जब मैं आऊँ तो डेफिनेटली आप इनका मतलब कोई सॉलिड इनको कमिटमेंट मिलना चाहिए, ठीक है। फिर ये चीज़ें इग्नोर नहीं की जानी चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि ये आपसे क्या उम्मीदें लगाए हैं, तो आपसे यही उम्मीद है कि आप जब भी आएंगे इनका वेट करते रहेंगे, आप मूव ऑन नहीं करेंगे, ठीक है। ये मुझे लग रहा है जिनकी आप बात कर रहे हैं।
हो सकता है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस पे हो, विदेश में हो, दूसरे शहर में हो तो लेकिन चाहते यही हैं कि आप जब भी आएँ तो आपका इनका वेट हो, आप इनका वेट करें, ठीक है? आपसे उम्मीद ये है कि आपसे एक नई शुरुआत हो। उम्मीद ये भी है कि कोई इनकी विश है जो कि आपसे जुड़ी हुई है, जैसे कोई शादी वगैरह तो ये आप पूरी करें, ठीक है? ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए इनका नेक्स्ट एक्शन बताती हूँ। उम्मीदें तो मैंने बहुत सारी और भी देखी है, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा इनका वो बताना चाहती हूँ कि इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। सबसे पहले मुझे कोई मीटिंग होती हुई नज़र आ रही है। आपका रिकन्सिलेशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों में लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से बातचीत नहीं हो रही थी या कोई वजह थी जिसके कारण ये आपसे थोड़े से नाराज़ नाराज़ लग रहे थे, लेकिन मुझे अब लग रहा है कि वेट सेकेंड, मुझे अब लग रहा है कि इंसान आपके लिए डेफिनेटली कुछ ना कुछ करने वाले हैं। इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा? आपका रिकन्सिलेशन मुझे बिल्कुल साफ दिखाई दिया। कहीं ना कहीं दो, जैसे कहते हैं ना, दो नदियाँ जहाँ पे मिलती है वहाँ पे संगम होता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपका रीयूनियन दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप जिस पाथ पे चल रहे हो वो बिल्कुल राइट पाथ है। आप जो उम्मीदें कर रहे हैं उनके लिए मेरे व्यूअर भी काफ़ी मेहनत करें, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। आपके पार्टनर जो आपसे उम्मीद कर रहे हैं वो मैंने बताया, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपसे चाहते हैं कि किसी और को आपकी तरफ ध्यान नहीं हो और आप इनको ही चूज़ करें, ठीक है। ऑप्शंस मेरे, मुझे लगता है कि आपके पार्टनर के पास हैं, तो ये आपसे उम्मीद लगाए हैं कि अगर आपके पास भी कोई ऑप्शन है तो उसे छोड़कर आप इनको चूज़ करें, ठीक है। ये जो एनर्जी मुझे ये भी बता रही है कि आप चाहे थोड़ा वक्त लगाएं अपने डिसीज़न में, लेकिन जब अगर इनको कुछ कहें तो सॉलिड कहें, ठीक है। ये चाहते हैं कि आप इन एंड आउट नहीं करें, ये चाहते हैं कि आप फ्लर्ट एनर्जी नहीं करें, ये चाहते हैं कि आपके साथ इनकी सक्सेस हो, ठीक है। जो भी रिलेशनशिप हो वो लॉन्ग टर्म तक चले। ये यही चाहते हैं आपसे कि आपसे नई शुरुआत हो जिसमें कि इनकी कोई विश पूरी हो, ठीक है। आप इनकी विश हैं और डेफिनेटली ये भी आपको अपनी विश मानते हैं, ये ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये नेक्स्ट एक्शन यही लेंगे कि आपसे रिकन्सिलेशन करेंगे और डेफिनेटली ये लॉन्ग डिस्टेंस को कम करने की कोशिश करेंगे, बहुत ही प्रैक्टिकली चलेंगे, लेकिन यहाँ पे कोई नई शुरुआत करेंगे, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके जो पार्टनर हैं वो डेस्टिनी पे बहुत विश्वास करते हैं और कहीं ना कहीं ये डेस्टिनी ही आपको मिलाएगी, ठीक है। ये डेस्टाइन कनेक्शन मुझे लग रहा है बहुत से लोगों का कि आपको लक है जो आपको एक दूसरे से मिला रहा है, ठीक है। बहुत मुझे ऐसा लगता है कि बहुत से लोग यहाँ पे ऑनलाइन भी मिले हैं, ठीक है। <clears throat> आप किसी मीडिया या किसी ऐप के थ्रू मिले हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इंसान जो है आपके लिए सोचता है कि भगवान ने इनको मिलाया है ताकि हमारी ज़िंदगी सुधर जाए, ठीक है। जैसे मैं बोलती हूँ आपको हमेशा, बहुत से रिश्ते ऐसे होते हैं जिनका हम पहचानते नहीं हैं, जिनके बारे में ए बी सी डी भी जानते नहीं, लेकिन फिर भी उन पर ट्रस्ट करते हैं। लेकिन अगर ऑनलाइन मिले हैं तो शायद आपने एक दूसरे की शक्ल नहीं देखी, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि इंसान आप पर भरोसा करते हैं, ठीक है। और ये चाहते हैं कि आप इनका वेट करें। मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि यहाँ पे सन की ऊर्जा है, यानी कि बात यह है कि ये जो इंसान है आपको, आपको जैसे कि एक रोशनी की किरण मानता है। इनकी जैसे जीवन में बहुत कुछ अंधेरा है तो एक रोशनी की किरण आपके पास आके ही मिलती है, ठीक है। यहाँ पे ये भी मैं देख पा रही हूँ कि ये आपके अपनी रोशनी को कैच करने के लिए उसके पीछे भाग रहे हैं और कहीं ना कहीं आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। आपसे उम्मीद यही है इनकी, नेक्स्ट एक्शन यही होगा कि यस ये आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, आप जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ पीछे जाएंगे और कहीं ना कहीं आपसे रिकन्सिलेशन संभव है। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत से लोगों में ब्रेक हो चुका है, यानी कि आपने ब्रेकअप नहीं हुआ, ब्रेक लिया है, ठीक है। आपके पार्टनर या तो आपसे, आप इनसे डिमांड कर रहे हैं या फिर ये इनसे आपसे डिमांड कर रहे हैं कोई कमिटमेंट की, तो इस ऐसे चक्कर में आप दो आपकी दूरियां बढ़ गई है। कोई ना कोई कमिटमेंट को लेकर बात है जिसके कारण आप में दूरियां बढ़ी है, तो ये दूरियां कम करना चाहते हैं और ये पास्ट की गलतियों को स्वीकार के ये आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। मुझे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है कि एक एंडिंग के बाद एक नई शुरुआत दिख रही है, ठीक है। अभी कैसी ऊर्जा है आप देखिएगा, अपने अपने रिलेशनशिप में आप देखिएगा क्या एंडिंग्स हैं, उसके बाद क्या न्यू बिगनिंग है, ठीक है। बहुत ज़्यादा पेन आपने झेला है तो अब आपके लिए रिकन्सिलेशन आ रहा है, अब आपके लिए दूरियां कम होने वाली है, अब आपके लिए एक न्यू स्टार्ट आपके रिलेशनशिप का होने वाला है। अगर आप बहुत पहले से ये कर चुके हैं तो एक नयापन आप अपनी अपने पार्टनर की एनर्जी में देखेंगे, ठीक है। तो आज की रीडिंग में मुझे यही दिखाई दे रहा है, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि यहाँ पे आपके मन की बात भी बतानी, मतलब आपके मन की, मन को टटोल के मैंने बताई, यानी कि ऐसा कुछ है जैसे कि फॉर एग्जांपल कि देखिए आप, आपके पार्टनर आपको विश फुलफिलमेंट मानते हैं, ठीक है, लेकिन इस विश को पूरा करने के लिए वो आपसे भी कोई वादा चाहते हैं, ठीक है। तो इनको उम्मीद है कि आप किसी और को नहीं चुनोगे, इन्हीं को चुनोगे, ठीक है। ऑप्शंस की बात शायद आपने इन्होंने इनको बताई है, लेकिन ये जो इंसान है आपसे एक मतलब एक सॉलिड चीज़ चाहते हैं कि आप इनको जब भी, ये आपको जब भी अप्रोच करेंगे तो आप इनको यस कहेंगे, किसी और का मतलब किसी और के कारण वेट नहीं करवाएंगे, ठीक है, क्योंकि इन्होंने भी वेट किया और आपने भी हार्ड वर्क किया इस रिलेशनशिप के लिए, ठीक है। तो ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये उम्मीदें लगाए हुए हैं, यस ये आपसे जस्टिस चाहते हैं, चीज़ें फिक्स करना चाहते हैं, लीगली आपसे मैरिज या कुछ चाहते हैं, कमिटमेंट, ठीक है, विक्ट्री चाहते हैं आपसे। आपके पास आना इनको ऐसा लगता है कि चाहे टाइम ले, लेकिन जो जो भी चीज़ें हैं इनका करियर सही होना चाहिए, ये भी मुझे एक बात सुनाई दी, ठीक है। ये आपसे उम्मीद लगा के बैठे हैं कि यस आप अपने करियर के सही होते ही इनको अप्रोच करोगे, ठीक है। ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि आपकी मीटिंग इनसे ज़रूर होगी, ठीक है। एक मीटिंग ऐसी भी होगी जिसमें आपका रिकन्सिलेशन होगा, भाग्य आपका साथ देगा और कहीं ना कहीं कुछ एंडिंग्स के बाद एक नई शुरुआत होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो इनका नेक्स्ट एक्शन आपसे मीटिंग और एक नई शुरुआत है, ठीक है। तो आज की रीडिंग में बस इतना ही, मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। आज मैसेजेस वगैरह नहीं पढ़ूंगी गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, कुछ भी मैच करता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कोई सजेशन मेरे बारे में या मेरे चैनल के बारे में देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं, ठीक है। मंथली रीडिंग गाइज मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, इसलिए मंथली रीडिंग शायद मैं नहीं पोस्ट कर पाऊँगी, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगी, अगर पोस्ट करूँगी तो कर दूँगी, ठीक है। थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा से फैमिली फंक्शन है तो उसमें मैं थोड़ा बिज़ी हूँ, उसके कारण मैं थोड़ा डिले हो रही हूँ, लेकिन यस वन वीक बाद मैं ज़रूर अपलोड करूँगी, ठीक है। तो ये थी आज की रीडिंग, आपको कुछ भी पसंद आया मेरा वेट कीजिएगा, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। Bye bye guys.